तो बच्चों अब करते हैं हम एट्थ क्वेश्चन, और ये भी काफ़ी इजी है बच्चों, इसको सॉल्व करना पड़ेगा, फिर क्वाड्रेटिक निकालनी है। तो बच्चों देखो करते हैं इसको, direct one upon seven three x minus five का whole square equals to twenty seven twenty eight, right. ये सेवन को मैं इधर ले आता हूँ, ये ट्वेंटी एट के साथ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बच्चों थ्री एक्स माइनस फाइव का whole square equals to seven into twenty eight होता है बच्चों वन नाइन्टी सिक्स, राइट। तो देखो अब इसको सॉल्व करते हैं, बस इसको खोल लेता हूँ, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है ये, मैं इसको खोल लूँगा तो ये हो जाएगा बच्चों थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस फाइव का whole square minus two into three x into five, right, equals to one ninety six. A minus B का होल स्क्वायर नहीं होता, बस अब इसको कर दूंगा तो ये हो जाएगा नाइन एक्स का square plus twenty five minus five two जा टेन और थ्री जा thirty minus thirty x equals to one ninety six. तो बच्चों देखो वन नाइन्टी सिक्स है, मैं इधर फेंकूंगा तो ये क्या हो जाएगा माइनस का वन नाइन्टी सिक्स, राइट। तो देखो अब ये कितना हो जाने वाला है, अब वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा बच्चों nine x square minus thirty x minus, और ये हो जाएगा बच्चों नाइन, वन नाइन्टी सिक्स में से मैं अगर ट्वेंटी फाइव को माइनस करता हूँ तो बच्चों ये हो जाने वाला है मेरे पे one seventy one equals to zero. अब बच्चों देखो इसको सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करने के लिए देखो पहले तो ये डिवाइड होना चाहिए। अब हो रहा है ये सबसे डिवाइड, देखो देखता हूँ मैं, देखो ये भी तीन से हो जाएगा, ये भी तीन से, ये तो हो जाएगा three five fifteen, three six eight, three five fifteen, fifteen sixteen seventeen twenty one. हाँ बिल्कुल ये तीन से डिवाइड हो रहा है बच्चों, देखो ये पूरा तीन से डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ लिख लेना डिविजिबल बाई थ्री। तो देखो ये हो जाएगा थ्री थ्री nine, three x square minus ten x minus three five जा फिफ्टीन, थ्री सेवन जा twenty one, fifty seven equals to zero. तो देखो ये आ गया बच्चों। अब अब देखो इसके फैक्टर्स निकालता हूँ। देखो फिफ्टी सेवन को अब मैं क्या करूँ, अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, वही थ्री एक्स के कोफिशिएंट लूँगा तो थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा फिफ्टी सेवन को, तो देखो कितना आ रहा है, तो वो मैं यहाँ पर रफ पेज में करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रफ पेज में करता हूँ, तो इस रफ पेज में मैं लेकर आता हूँ यहाँ पर रफ पेज। तो देखो मैं रफ पेज लेकर आ गया हूँ और यहाँ पे फिफ्टी सेवन इंटू थ्री करूँगा, seven three twenty one, five three fifteen, sixteen seventeen. हम्म, तो बच्चों ये आ गया इतना। अब क्या करा जाए, हम्म, तो देखो अब मैं शॉर्टकट ट्रिक लगा लगाता हूँ इस पर, देखो हो रहा है कि नहीं हो रहा। इसको तीन से तो ये हो जाएगा बच्चों कितना फिफ्टी सेवन है ना, फिफ्टी सेवन ही आया था, हाँ फिफ्टी सेवन, और यहाँ पे थ्री, फिर ये देखो कट रहा है, थ्री से फिर होगा है ना, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री वन जा थ्री, टू बचा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन। देखो ये आ गया नाइनटीन और नाइन आ गया इसके फैक्टर्स। अब देखो यहाँ पे अगर मैं नाइनटीन में से नाइन को माइनस करता हूँ तो देखो टेन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, पर ये माइनस क्या है, तो ऑब्वियस सी बात है कि मैं इसको माइनस नाइनटीन करूँगा, इसको प्लस नाइन करूँगा, तो माइनस नाइनटीन प्लस नाइन हो जाएगा माइनस टेन। तो देखो मेरे पे दो फैक्टर्स आ गए, माइनस नाइनटीन और नाइन। तो देखो बस अब इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा बच्चों देखो कितना, three x square minus nineteen x plus nine x minus fifty seven equals to zero. तो बच्चों अब देखो मैं इसमें से क्या करूँ कॉमन, इसमें से सिर्फ एक्स ही कॉमन लूँगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री। तो मैं यहाँ पे इसको नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे करता हूँ। तो देखो बच्चों यहाँ पे अब मैं इसको करने वाला हूँ, हम्म, देखिए इसको कैसा करा जाए, मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो ये हो जाएगा बच्चों थ्री वाई का square minus six eighteen equals to, ये हो जाएगा वाई का square plus seven y minus three, ठीक है, ओके जी। अब एक काम करता हूँ, लाइक लाइक टर्म्स को मैं इधर फेंक देता हूँ, इस वाई को ना मैं इधर फेंक, सबको मैं ये वाली पूरी टर्म को मैं सब इधर फेंक देता हूँ। तो हो जाएगा थ्री वाई का square minus eighteen minus y square minus seven y plus three equals to zero. तो बच्चों देखो इन दोनों से हो जाएगा टू वाई का स्क्वायर माइनस सेवन वाई, ठीक है, और माइनस एटीन में मैं प्लस थ्री करूँगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा three four five six seven eight. तो ये हो जाएगा बच्चों, देख दोबारा से देखिए, एटीन में अगर मैं थ्री प्लस करता, माइनस एटीन में अगर मैं प्लस थ्री ऐड करता हूँ तो कितना हो जाएगा, four five six seven eight. तो हो जाएगा बच्चों minus fifteen equals to zero. देखो ये आ गई मेरे पे क्वाड्रेटिक, मैं इसको सॉल्व करता हूँ, टू इंटू फिफ्टीन हो जाएगा थर्टी, थर्टी के ऐसे फैक्टर्स निकालो कि माइनस सेवन आए। तो देखो यहाँ पे मैं करता हूँ थ्री टेन जा तो फाइव टू जा टू वन जा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा क्या किया जाएगा, देखो फाइव टू जा टेन और थ्री, टेन और थ्री सेवन आ रहा है। तो देखो टेन माइनस थ्री सेवन आ रहा है, तो माइनस टेन प्लस थ्री कर दूंगा, है ना। तो ये हो जाएगा टू वाई का square minus ten y plus three y minus fifteen equals to zero. ये मेरे पे आ चुका है, इसमें मैं फैक्टर्स लेता हूँ तो देखो मेरे पे आंसर आने वाला है। इन दोनों में क्या कॉमन है बच्चों, टू वाई कॉमन है, तो हो जाएगा वाई माइनस फाइव प्लस यहाँ पे क्या कॉमन है, थ्री कॉमन है, तो y plus minus minus five. तो देखो y इक्वल्स टू फाइव आ गया, दूसरा आएगा y equals to minus three by two. देखो ये दोनों मैंने लिया और ये वाला मैंने लिया, तो y की दो वैल्यू आ चुकी है। तो काफ़ी ईजी था बच्चों ये क्वेश्चन। अब हम करते हैं नेक्स्ट।